इस मूवी की कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसके प्राइवेट पार्ट के दांत होते हैं और जो भी इसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता, उसका प्राइवेट पार्ट उसे काट देता। एकदम हटके कहानी है। आप लोगों को देख के बहुत मजा आएगा। सो फ्रेंड्स इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर देना। इस मूवी का नाम है तीथ, जो 2007 में रिलीज हुई थी। मूवी स्टार्ट होती है और हम दो बच्चों को देखते हैं, जिसमें लड़के का नाम ब्रेड है और लड़की का नाम डाउन होता है। वो दोनों एक वाटर टब में नहा रहे थे। डाउन ब्रेड की स्टेप सिस्टर थी, पर वो उसे सिस्टर नहीं मानता था। और तभी ब्रेड डाउन के प्राइवेट पार्ट में उंगली करता है और उसकी उंगली कट जाती है और ब्रेड बहुत ज़ोर से चिल्लाने लगता है। उसकी चीख सुन के उसके मॉम डैड उसके पास आते हैं। उन्हें लगता है कि डाउन ने ब्रेड की उंगली दांतों से काट ली है, पर डाउन को भी नहीं पता था ये सब कैसे हुआ। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और बड़ी हो चुकी डाउन को दिखाते हैं, जो अपने फ्रेंड्स के साथ बातें कर रही थी। तभी एक टॉबी नाम का एक लड़का आता है, जो कि अगले ही दिन उसी स्कूल में ज्वाइन होने वाला था। यहाँ वो दोनों एक दूसरे को देखते ही रह जाते हैं और दोनों एक दूसरे की तरफ़ अट्रैक्ट होने लगते हैं। नेक्स्ट सीन में डाउन घर आती है और हम व्यूअर्स को पता चलता है कि डाउन की मॉम बहुत ही बीमार है और उनकी हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। पर डाउन और उसके फादर डाउन की मॉम का ख्याल रखते हैं। जब डाउन बाथरूम में नहाने जा रही थी, तब उसका भाई ब्रेड उसे बहुत परेशान करता है और ब्रेड ये हरकत रोज करता था, इसलिए डाउन उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। अगले दिन जब डाउन स्कूल जाती है, तब बायोलॉजी का लेक्चर चल रहा था। जब सब बुक खोलते हैं तो फीमेल प्राइवेट पार्ट पर स्टिकर लगा रहता है। अब बच्चे उसका रीजन पूछते हैं, तब टीचर बोलते हैं कि ये हमारे प्रेसिडेंट का आदेश है कि इस पार्ट को नहीं दिखाया जाएगा। फिर स्कूल के बाद डाउन और टॉबी साथ में मूवी देखने जाते हैं, पर वो मूवी पूरी अश्लील थी, इसलिए टॉबी एक्साइटेड हो जाता है। वो डाउन के करीब आने की कोशिश करता है, पर डाउन उसके इशारे समझ नहीं पाती। इसके बाद हम ब्रेड को देखते हैं, जो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ होता है, जिसका नाम मिलानी था। वो ब्रेड की कटी हुई उंगली देख के उससे पूछती है कि ये कैसे हुआ। तब ब्रेड उसे कहता है कि बचपन में डाउन ने उसे काट लिया था, पर मेलानी उससे कहती है कि वो तो बहुत छोटी होगी, फिर वो इतना ज़्यादा कैसे काट सकती है। इस पर ब्रेड उसे कुछ नहीं कहता। एक बार डाउन अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ एक लेक पे घूमने जाती है। तब उसकी एक फ्रेंड सबको बताती है कि जो भी कपल इस झरने को पार करके उस गुफा में जाते हैं, वो वहाँ इंटीमेट होते हैं। इसके बाद टॉबी और डाउन बैठ करके बातें करने लगते हैं। डाउन टॉबी को बताती है कि वो अभी भी वर्जिन है और वो चाहती है कि शादी के बाद ही उसका हस्बैंड उसे टच करे। तब टॉबी बोलता है कि मैं वर्जिन नहीं हूँ, मैंने कई लड़कियों के साथ रात बिताई है, पर यह मेरी सबसे बड़ी गलती रही है। अब अगले सीन में डाउन बिस्तर पर लेटकर टॉबी के ख्यालों में डूबी हुई थी, इसलिए अगले दिन डाउन टॉबी को कॉल करती है और उसे कहती है कि अब हम दोनों को मिलना नहीं चाहिए। ऐसा कह करके वो कॉल काट देती है और डाउन उससे दूर रहने की कोशिश करती है, पर वो ऐसा कर नहीं पाती और अगले दिन टॉबी को कॉल करती है और उसे उसी लेक पे बुलाती है। जब टॉबी आता है तो वो दोनों अपने कपड़े उतार करके उस नदी में कूद जाते हैं और उस गुफा को पार करने लगते हैं। वहाँ जाकर टॉबी डाउन को किस करने लगता है। डाउन उसे बहुत मना करती है, पर टॉबी रुकने का नाम ही नहीं लेता और तभी डाउन का सर एक पत्थर से टकरा जाता है और वो बेहोश हो जाती है। अब टॉबी इसका फ़ायदा उठा करके उसके साथ ज़बरदस्ती इंटीमेट होने लगता है। डाउन का ये फ़र्स्ट टाइम था, इसलिए दर्द के मारे उसे होश आ जाता है। तभी हमें कुछ आवाज़ आती है। दरअसल ये आवाज़ थी टॉबी के प्राइवेट पार्ट कटने की। जब टॉबी को ये पता चलता है तो वो बहुत जोरों से चिल्लाता है और डाउन को भी कुछ समझ में नहीं आता कि ये क्या हो रहा है और वो भी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है। अब टॉबी दर्द के मारे पानी में कूद जाता है। डाउन उसका बहुत देर तक इंतज़ार करती है, पर टॉबी बाहर नहीं आता, इसलिए डाउन अपने घर चले जाती है। अब अगले दिन डाउन फिर उसी लेक पे जाती है। वहाँ जाकर वो उस गुफा में जाती है, जहाँ वो टॉबी का कटा हुआ प्राइवेट पार्ट को देखती है। अब वो सोच में पड़ जाती है कि आखिर ये हुआ कैसे। घर आकर डाउन अपने बुक पे लगे स्टिकर को हटाती है और फीमेल के प्राइवेट पार्ट को देखती है, जिसे देख करके डाउन बहुत शौक हो जाती है। उसके बारे में वो इंटरनेट पे सर्च करती है। research करने पर उसे एक आर्टिकल मिलता है, जिसमें लिखा था कि बहुत सालों पहले फीमेल प्राइवेट पार्ट में दांत हुआ करते थे, जिसकी वजह से इंटीमेट होते टाइम वो दांत लड़के के प्राइवेट पार्ट को काट देते थे। अब ये पढ़ के डाउन बहुत ज़्यादा डर जाती है, क्योंकि उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था। अगले दिन वो डॉक्टर के पास जाती है और वो डॉक्टर से कहती है कि उसके प्राइवेट पार्ट में कुछ है। डॉक्टर ग्लव्स पहन करके अपनी उंगलियों से चेक करने लगता है। जब वो चेक कर रहा था तो डाउन को बहुत दर्द होता है और यहाँ हमें फिर से कुछ कटने की आवाज़ सुनाई देती है। अब डॉक्टर बहुत चिल्लाने लगता है क्योंकि उसकी चारों उंगलियाँ कट गई थी। अब ये देख करके डाउन बहुत ज़्यादा डर जाती है और वो वहाँ से भाग जाती है। जब वो घर आ रही थी तो डाउन को रास्ते में टॉबी की गाड़ी दिखती है, जो एक पुलिस वाला चला के ले जा रहा था। वो भी लेक के तरफ़ निकल जाती है, जहाँ वो देखती है कि टॉबी की लाश को पानी से निकाला जा रहा है। जब वो घर आती है तो वो अपनी मॉम को बेहोश पड़ा हुआ देखती है और उसका भाई अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पलंग तोड़ रहा था। डाउन अपने डैड को कॉल करती है और अपनी मॉम को हॉस्पिटल ले जाती है। उसके बाद डाउन अपने एक फ्रेंड रेहान के घर जाती है और उसे कहती है कि उसी की वजह से टॉबी की मौत हो गई है और उसके प्राइवेट पार्ट में दांत है। ये कह के वो बहुत रोने लगती है। अब यहाँ रेहान उसे संभालता है। इसके बाद डाउन बाथरूम में नहाने जाती है। जब वो बाहर आती है तो वो देखती है कि रेहान ने उसका मूड बनाने के लिए पूरा कमरा कैंडल से सजा दिया है। इसके बाद वो दोनों ड्रिंक करने लगते हैं और धीरे धीरे करीब आने लगते हैं। लेकिन डाउन को डर था कि जैसे दूसरों के साथ हुआ है, वैसे रेहान के साथ ना हो। पर जब वो इंटीमेट होते हैं तो रेहान को कुछ नहीं होता। ये देख करके डाउन बहुत खुश हो जाती है और खुद को बिना कपड़ों के शीशे में देखने लगती है और ऐसा कुछ ना होने पर बहुत खुश होती है। यहाँ टॉबी का पोस्टमार्टम करने पर डॉक्टर को एक दांत मिलता है। ये देख करके वो बहुत हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये दांत है किसका। अब यहाँ डाउन रेहान के साथ इंटीमेट हो रही थी कि तभी रेहान को अपने एक फ्रेंड का कॉल आता है, जिससे डाउन को पता चलता है कि रेहान ने अपने एक फ्रेंड के साथ बैट लगाई थी कि अगर वो डाउन के साथ इंटीमेट हुआ तो वो बैट जीत जाएगा। अब ये सुन के डाउन को बहुत गुस्सा आता है कि तभी फिर से हमें कुछ कटने की आवाज़ सुनाई देती है और हमें पता चलता है कि डाउन ने रेहान का भी काट दिया है।
और इस हादसे से हम व्यूअर्स को पता चलता है कि जब डाउन अपने मर्जी से हम बिस्तर होती है तो किसी का नहीं करता, लेकिन अगर उसके साथ कोई जबरदस्ती करता है तो वो उसका काट देती है। इसके बाद जब डाउन हॉस्पिटल जाती है तो उसे पता चलता है कि उसकी मॉम की डेथ हो चुकी है और यहाँ डैड और ब्रेड के बीच झगड़ा हो जाता है और ब्रेड के डैड उसे घर से निकल जाने को कहते हैं, पर ब्रेड उनसे लड़ने लगता है और अपने डॉग को उन पर छोड़ देता है जो उनके गले में काट लेता है। ब्रेड इसीलिए ऐसा करता है क्योंकि वो डाउन से प्यार करता था, पर उसके डैड ने डाउन के मॉम से शादी कर ली थी और डाउन उसकी स्टेप सिस्टर बन गई थी और वो कहता है कि इसी वजह से मैं मॉम और आपसे नफरत करता हूँ। इसके बाद ब्रेड की गर्लफ्रेंड मेलानी उसके डैड को हॉस्पिटल ले जाती है। जब डाउन उनसे पूछती है कि ये सब कैसे हुआ तो मेलानी डाउन से कहती है कि ये सब ब्रेड ने किया है और वो कहती है कि उस दिन मुझे तुम्हारी मॉम की आवाज़ सुनाई दी थी, वो मदद के लिए चिल्ला रही थी, मैं उनकी हेल्प करने के लिए जा ही रही थी पर ब्रेड ने मुझे नहीं जाने दिया। ये सुन के डाउन को बहुत गुस्सा आता है और वो उससे बदला लेना चाहती थी, इसलिए पहले तो वो घर जाती है और मेकअप करने लगती है। इसके बाद वो ब्रेड के कमरे में जाके वो उसे सड्यूस करने लगती है, तो ब्रेड भी इसके लिए मान जाता है। हफ्सी साला मानता भी क्यों नहीं, और दोनों वहीं पर इंटीमेट होते हैं। अब यहाँ ब्रेड को एक ख्याल आता है कि जब वो छोटा था तब उसकी उंगली कैसे कटी थी। वो ये सब समझ भी जाता है, पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी क्योंकि डाउन ने उसका भी काट लिया था। इसके बाद वो वहां से चली जाती है और अपने लिए एक नई जिंदगी स्टार्ट करती है। एक नेक्स्ट सीन में जब वो साइकिल से जा रही थी तब उसकी साइकिल का टायर पंचर हो जाता है और वो एक बूढ़े आदमी से लिफ्ट मांगती है और गाड़ी में ही सो जाती है। जब वो उठती है तब बहुत रात हो चुकी होती है। वो गाड़ी से बाहर निकलने की बहुत कोशिश करती है पर गाड़ी के डोर लॉक थे और वो बुढ़ा आदमी गंदे इशारे करने लगता है। वो डाउन का फायदा उठाना चाहता था। डाउन पहले तो थोड़ा डर जाती है पर फिर उसे याद आता है कि उसे तो अब किसी से डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसको पता था कि उसके पास एक खतरनाक हथियार है और अब उस बूढ़े का भी यही हाल होना था। और ये मूवी यहीं पे एंड हो जाती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।